नमस्कार दर्शकों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्रोग्राम ज्योतिष ज्ञान में और मैं हूं आपके साथ मोनिका ग्रोवर। आज बात होगी आपकी इच्छाओं को लेकर, आपकी चाहतों को लेकर। क्या होगी वो बात जरूर बताएंगे आपको, मगर उससे पहले स्वागत करेंगे हमारे बेहद खास मेहमान का। जी हाँ, the famous palmist, astrologer and vastu expert professor Dharmendra Sharma ji का। नमस्कार सर।
नमस्कार।
सर, व्यक्ति जीवन में बहुत कुछ प्राप्त करना चाहता है, उसकी बहुत इच्छाएं होती हैं, बहुत चाहतें होती हैं। तो मैं ये आज आपसे जानना चाहती हूँ कि हमारी हथेली में वो कौन से ऐसे योग होते हैं जो व्यक्ति की इच्छाओं को पूर्ण करते हैं।
आइए दर्शकों, बात करते हैं आपकी हथेली में ऐसे कौन से योग होते हैं, ऐसी कौन सी रेखाओं का वास होता है जो त्वरित आपकी इच्छाओं को पूर्ण करते हैं। सबसे पहली बात, नज़र न लगे किसी भी प्राणी को, सबकी इच्छाएं पूर्ण हो। भगवान सबकी कामनाओं को, इच्छाओं को पूर्ण करे, है ना। कभी भी जिनके मंसूबे पूरे होते हैं तो कभी भी हमें रुष्ट नहीं होना चाहिए, क्योंकि कई बार ये प्रवृत्ति व्यक्ति के अंदर आ जाती है कि मैं लंबे समय से इस चीज़ के लिए इंतज़ार कर रहा था, मेरा काम नहीं बना और आपका काम बन गया। नहीं साहब, सबका अपना अपना भाग्य होता है। भगवान सबके भाग्य के हिसाब से ही आगे आपको बढ़ाते हैं। देखो दर्शकों, ये जीवन है। जीवन में कई बार एक बच्चा एक घूंट, एक बूंद दूध के लिए तरस जाता है और कई बार एक बच्चे की इच्छाएं ऐसी पूर्ण होती हैं कि लाखों करोड़ों रुपए के खिलौने बच्चे के लिए मुहैया हो जाते हैं। वक्त की बात है। हालांकि माता-पिता अपनी संतान का हर समय ख्याल रखते हैं, छोटी से छोटी इच्छाएं पूर्ण करने का माता-पिता अपने बच्चों की चिंता में हमेशा, देखो ना कि एक ज़माना था दस-दस बच्चे होते थे, वो भी पल जाते थे, लेकिन आज एक दो बच्चे ही होते हैं और उनकी इच्छाओं में पूरा जीवन माता-पिता का चला जाता। देखा ना आपने, तो कितना माता-पिता का, माता-पिता को बच्चों के प्रति ख्याल होता है। इच्छाएं हमारी पूर्ण हो, हमारे माता-पिता ख्याल रखते हैं। और देखो कितनी सोचने की बात है दर्शकों, एक बहुत सोचने की एक मार्मिक सी बात बता रहा हूँ आपको। आपने देखा है कि माता-पिता एल आई सी, विभिन्न प्रकार की पॉलिसीज हम, हम लोगों के लिए छोड़ जाते हैं कि जीते जीतो मेरे बच्चों, तुम्हें मैंने बहुत कुछ दिया और अगर मेरी मृत्यु भी होती है तो मेरी मृत्यु से मेरी संतान को कुछ मिल जाए। इससे लाजवाब सोच माता-पिता की क्या हो सकती है किसी के प्रति। देखो ना कि मतलब आज संसार में हैं तो भी वो हमारे साथ हैं और संसार में नहीं हैं तो भी चाहते हैं किसी न किसी रूप से अपनी जीवन की गाढ़ी कमाई का एक हिस्सा वो विभिन्न प्रकार की पॉलिसीज में हमारे लिए जमा करते हैं। कितनी बड़ी बात है, सोचो तो बहुत बड़ी है, नहीं तो कुछ भी नहीं।
तो आज का सब्जेक्ट हम आपको आगे बढ़ाते हैं आज के सब्जेक्ट में कि ऐसे कौन से वो योग होते हैं जो आपकी इच्छाओं को जल्द पूर्ण कराते हैं। आइए जानिए अपनी पत्रिका से भी, अपनी हथेली से भी। पहले पत्रिका से बता देता हूँ, अगर किसी भी जातक की जन्म पत्रिका का चतुर्थ भाव बलवान है, किसी भी जातक की जन्म पत्रिका का लगन बलवान है और जातक का एकादश बलवान है पत्रिका का, निश्चित तौर से ऐसे बच्चे की या ऐसे व्यक्ति की इच्छाएं जल्द पूर्ण होती हैं। किसी भी प्राणी की, किसी भी जातक की जन्म पत्रिका का केंद्र जिसको कहते हैं वो बहुत अच्छे से बलवान है, तो ऐसे जातक की भी इच्छाएं जल्द पूर्ण होती हैं। हथेली से बात कर लेते हैं। आपकी हथेली में आपके चंद्रमा भी हैं, चंद्रमा के साथ साथ आपके सूर्य भी हैं। अगर किसी भी प्राणी की हथेली में उसके सूर्य, रिंग फिंगर के नीचे सूर्य होते हैं, सूर्य आपके बलवान हैं, सूर्य के अपोजिट जाएंगे तो आपको दिखेंगे शुक्र। शुक्र वैसे भी वैभव विलास देते हैं। तो किसी भी प्राणी के सूर्य बलवान, उसके शुक्र बलवान और उसके शुक्र के साथ ही थोड़ा सा नीचे को होते हैं मंगल। अगर तीन बड़े ग्रह किसी भी जातक के बलवान हैं तो ऐसे जातक की भी इच्छाएं पूर्ण हो जाती हैं। कई बार तो हवा के झोंकों में हम सांस लेकर भी ये कह दें ऐसा हो जाए तो वो हो जाता। कई बार जगदम्बा सरस्वती जिह्वा के ऊपर ऐसी विराजमान होती हैं कि हे भगवती ये हो जाए, और बस वो वो हो जाता। आपको भी आश्चर्य होता, अरे मैं आज कुछ और भी मांग लेता तो शायद वो भी पूरा हो जाता। तो कहने का मतलब कि ये सब होता क्यों है, आप ऐसा ना समझें ये होता क्यों है। अगर इच्छाएं पूरी होती हैं तो उसके पीछे आपके बलवान ग्रह होते हैं, उसके पीछे जन्म जन जन्मांतर में किए गए आपके कर्म अच्छे होते हैं, प्रारब्ध अच्छा होता है, तभी इच्छाएं पूर्ण होती हैं। आपने कुछ अच्छा कर्म किया होता है तभी इंसान की इच्छाएं पूर्ण होती हैं। इस बात को हमेशा आप अच्छे तरीके से ध्यान रखें। देखो, पैसा बहुत लोगों के पास होता है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि इच्छाएं सबकी पूरी होती हैं। कई बार बहुत अच्छा पैसा होता है लेकिन ज़िंदगी बहुत कंजूसी के साथ गुजारी जाती है। आपका पैसा आपकी इच्छाओं को पूर्ण नहीं कर सकता। आप इच्छा से, पैसे से शांति नहीं खरीद सकते, है ना। आप बहुत अच्छे बिस्तर खरीद सकते हो, नींद थोड़ी खरीद सकते हो, एक रुतबा थोड़ी खरीद सकते हो। पैसे से कद काठी बढ़ा सकते हो, लेकिन मानसिक अमन और चैन आप पैसे से नहीं बढ़ा सकते। जिस प्राणी की खास तौर से हथेली के अंदर अगर कई त्रिकोण पूर्ण रूप से आपको हथेली के बीच में नजर आते हो, तो ये त्रिकोण भी आपकी बहुत सारी इच्छाओं को अच्छे से पूर्ण करा देते हैं। तो दर्शकों, एक चीज और बताएं, अगर आपके भवन में चहुं ओर से सूर्य का प्रकाश आता, आपके भवन में चहुं ओर से सूर्य का प्रकाश आता है और आपके घर के अंदर फलदार वृक्ष जितने भी होते हैं, अगर कोई लगाता है तो फल अक्सर लगता है। आपके घर में एक विशेष प्रकार की सुगंधी आती है, तो ऐसी स्थिति में भी ऐसे प्राणी की इच्छाएं अक्सर पूर्ण होती हैं। जो व्यक्ति सदाचारी होते हैं, जो व्यक्ति नियम संयमों पर चलने वाले होते हैं, छोटे बड़े का मान सम्मान करने वाले होते हैं, दूसरे व्यक्ति की भावनाओं की कदर करने वाले होते हैं, आज नहीं तो कल ध्यान रखना, ऐसे प्राणियों की भी इच्छाएं अक्सर पूर्ण होती हैं। अब मैं ऐसे भी कुछ मुख्तलिफ आपको उपाय बताना चाहता हूं कि जो प्राणी मन महसूस करके रह जाते हैं, जिनकी इच्छाएं पूर्ण नहीं हो पाती हैं, ऐसे प्राणी क्या करें। कुछ छोटे-छोटे से टिप्स मैं आपको देना चाहता हूं। कागज पेन तैयार रखें, आपको मैं अभी लिखवाऊंगा। विभिन्न प्रकार के उपायों में कुछ खास उपाय देखो, जिनकी इच्छाएं पूर्ण हो रही हैं, भगवान की इच्छा है, आपके बलवान कर्म हैं, आपके बलवान ग्रह हैं, आप पर प्रारब्ध बलवान है जो आपकी इच्छाओं को पूर्ण कर रहा है। इसलिए जिनके ग्रह बलवान हैं, जिनका समय बलवान है, उनको भी उपाय करना चाहिए। और जिन बेचारों का समय कमजोर है, जिनकी इच्छाएं पूर्ण नहीं होती, रुआसी और मुफलिसी जिसका दामन नहीं छोड़ती, ऐसे लोगों को भी उपाय करने चाहिए। कई बार कुछ लोग आपको डराएंगे, नहीं आपके सूर्य बहुत अच्छे हैं, आपको सूर्य को जल नहीं देना चाहिए, नहीं आपके शनि बहुत अच्छे हैं, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। ये सब बेकार की बातें हैं। अगर हमारे बाल अच्छे हैं तो हम कंघी ना करें, हम शैम्पू ना करें, हम तेल ना लगाएं। हमारी आंखें अच्छी हैं तो उनको धोएं ना। अगर हमारा शरीर अच्छा है तो उसके लिए आगे कुछ मेहनत ना करें, कुछ अच्छे से व्यायाम वगैरह ना करें। तो इसीलिए जो ग्रह अच्छे हैं उनके लिए भी उपाय कर लेने चाहिए, ताकि वो कभी भविष्य में जाकर के गड़बड़ ना करें। आइए उपाय लिखिएगा। देखो, भगवान श्री गणपति का एक बहुत अच्छा मंत्र है, ओम हस्ती पिशाची लिखे स्वाहा। पुनः सुने, ओम हस्ती पिशाची लिखे स्वाहा। जो प्राणी इस मंत्र की तीन माला प्रतिदिन करता है, विभिन्न विभिन्न प्रकार की इच्छाएं उस प्राणी की पूर्ण होती हैं। जो प्राणी प्रत्येक चतुर्थी भगवान श्री गणपति को दुर्वा अंकुर चढ़ाते हैं, उनकी इच्छाएं पूर्ण होती हैं। जो व्यक्ति नौ ग्रहों के लिए प्रतिदिन नौ बार इस स्तुति को पढ़ते हैं, छोटा सा नवग्रहों का मंत्र होता है मिला जुला, ब्रह्मा मुरारी स्मांतकारी भानु शशि भूमि सूतो बुधश्च गुरुश्च शुक्र शनि राहु केतुआ सर्वे ग्रह शांति करा भवंतु।
नौ ग्रहों का ध्यान करके इसको नौ बार प्रतिदिन पढ़ लेना चाहिए, इससे भी इच्छाएं पूर्ण होती हैं। और दूसरी बात, जन्म पत्रिका जरूर बनवाएं। आपकी जन्म पत्रिका में ऐसा कौन सा ग्रह है, ऐसा कौन सा पेच ढीला है जिसने सारी मशीनरी को हिला करके रख दिया है, अर्थात कौन सा ग्रह ऐसा है जिसकी वजह से जीवन में इस प्रकार की उथल पुथल हो रही है। पत्रिका भी होना एक अनिवार्य अंग है, ये भी इच्छाओं को पूर्ण करेगा, क्योंकि पत्रिका सही होगी तो पता लगेगा कि हमें क्या करना चाहिए। पत्रिकाएं जिनके पास नहीं होती तो हाथ की रेखाओं से जरूर जान लेना चाहिए कि कौन से ग्रह कमजोर हैं, इसके लिए हमें क्या करना होगा। एक उपाय और बता देते हैं आपको, चाहे किसी भी तरीके से पहने, आपको थोड़ी सी चांदी जरूर धारण करनी चाहिए। चांदी का छल्ला ही सही, जरूरी नहीं आप बहुत ज्यादा चांदी पहने, चांदी का छल्ला ही सही, आपको चांदी पहननी चाहिए। और रात्रि में सोते समय एक बात हमेशा ध्यान रखें, जब आप सोएं तो दीर्घ सांस खींच करके तीन बार ओंकार बोला करें अंधेरे अंदर। और जब सुबह उठते हैं तो पृथ्वी को तीन बार नमन की करना कदापि ना भूलें, आपकी इच्छाएं पूर्ण होंगी। एक चीज और, नवग्रहों के लिए सात तरह का अनाज ले लें जिसको हम सतनाजा कहते हैं, और उस सात तरह के अनाज में एक नारियल रख लें। और जहां मछलियां हों, आपको लगता हो इस पानी में मछलियां हैं, तो आराम से वो अनाज और एक नारियल शनिवार की संध्या को जल में डाला करें। महीने में एक बार करें, केवल एक बार शनिवार की शाम को, और सात महीने करें, इससे बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। इकतालीस दिन लगातार जो व्यक्ति पीपल को सींचता है, गंगा जल, कच्चा दूध, पानी उसमें मिला लें और मीठा मिला लें, शक्कर मिला लें, थोड़े काले तिल डाल लें, दो लौंग डाल लें और कच्चा सूत लेकर के जाएं। तीन तार पीपल पर कच्चे सूत के लपेटें और ये मिश्रण वाला जल पीपल देवता को इकतालीस दिन तक जो प्राणी देता है, निश्चित तौर से कायाकल्प होती है और ब्रह्म देवता की कृपा से उसकी समस्त इच्छाओं की पूर्ति होती है। जी।
तो वो कौन से ऐसे योग हैं जो आपकी इच्छाओं को पूर्ण करवाते हैं? दर्शकों, अभी अभी आपने उन योगों के बारे में जाना, हथेली के माध्यम से भी और जन्म पत्रिका के माध्यम से भी। और जिन लोगों की इच्छाएं पूर्ण नहीं हो पाती हैं उन्हें क्या उपाय अपनाने चाहिए ये भी आपने जान लिया है। इन उपायों को कीजिएगा, जरूर लाभ होगा। अब समय इशारा कर रहा है कि कार्यक्रम को यहाँ पर विराम देना होगा। आपने अपना कीमती समय दिया हमें सर, धन्यवाद उसके लिए।
नमस्कार।
तो बहुत सारी जानकारियां आपने आज भी प्राप्त की हैं दर्शकों। रही बात शर्मा जी का मार्गदर्शन प्राप्त करने की, तो अगर आप उनसे व्यक्तिगत तौर पर मुलाकात करना चाहते हैं, इसके लिए आप संस्थान में संपर्क साधकर पर्सनल अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। कहीं दूर दराज रहते हैं, आपके लिए मुलाकात कर पाना किसी रीजन से अगर संभव नहीं हो पा रहा है तो ऐसे में आप कॉल अपॉइंटमेंट ले लीजिएगा। संस्थान में संपर्क साधने का समय रहेगा सुबह दस से शाम छह बजे के बीच में। और इसी तरह से हमारे ज्ञान से परिपूर्ण कार्यक्रम देखने के लिए आप यूं ही हमारे साथ जुड़े रहें। चलने की दीजिए इजाजत, नमस्कार।
मेरी बार बार आँखों की नाड़ी फट जाती थी तो डॉक्टर ने मेरे को बोला कि ये क्या कैसे हो गया। मेरे तीस साल की प्रैक्टिस में कभी भी इस आँख की रोशनी चली गई थी तो वो मेरी मैं मंत्र करती थी, आपने मेरे को बताया था, तो उस मंत्र से मेरी रोशनी वापस आ गई।
जी।
मेरे को काला मोतियाबिंद है, तो हाँ अब ठीक है, इस रोशनी आँख में आ गई।
अब ठीक हैं आप?
तो वो मैं वो बोले कि मैं बड़ा हैरान हूँ कि रोशनी ये वापस आ कैसे गई, तो आपकी कृपा से आई।
चलिए बहुत अच्छा।
प्रतिदिन अधिक से अधिक जानकारी प्राप्त करने हेतु एवं अपने समस्त कष्टों के निवारण हेतु आप हमारे फेसबुक पेज से अवश्य जुड़ें। हमारा फेसबुक पेज है prof dharmender sharma. इसी प्रकार से आप हमें यूट्यूब पर भी फॉलो कर सकते हैं।